छेमबा प्रेस कलब की मासीक बैठक का उजन्ट चमबा के परिधी कुछ में किया गया। विनोध कुमार ने की इस बैठक में प्रेस कलब चमबा के सबही सदस्य हम व Τ्रिश safe मोजूद रहे। बैठक के बारे जानकारी देते हुए प्रेस क्लब चमबा के परधान विनोत कुमार ने बताया कि प्रेस क्लब की बैठक में प्रेस क्लब चमबा के भावन की खस्ता हाल पर विशेश तोर पर चर्चा की गई इमारत भी है तो इसलिए इस इतियासिक इमारत की देख रेक वो मुरंख के लिए जलद ही डी सी मौठे से मुलाकात की जाएगी और इस भावन की मुलाकात के लिए एक प्रेस क्लब का पस्ताब जो है वजला पसासन के पास लंबित पड़ा हुआ है उस प्रस्ताव को भी सरक्रिती दिलवाने ही तू जल्द डी सी मौदे से मुलाकात करेगा तलब का एक प्रतिनीदी मंदल और साथ में ही इस बैठक में एक और निर्णे ये लिया गया कि हमारे जिला चमबा के जो पत्रकार हैं वो जिला चमबा की समस्याओं यहां के लोगों की समस्याओं को सरकार वो प्रसासन के ध्यान में लाने के लिए विकट परिस्तितियों के बीच जो है वो किशेतरों में जाते हैं फिल्ड में जाकर रिपॉर्टिंग करते हैं तो इस कारे को करते समय किसी अप्रिय घटना के चलते उन्हें किसी प्रकार का अगर नुक्सान पहुचता है तो उनके परिवार या उस पत्रकार की कलब आर्थिक रूप से कैसे मदद कर सकता है तो इस बिशे पर चर्चा करने के प्रचाद ये निड़ने लिया गया कि प्रेस कलब जो है वो अपने सभी 44 सदस्यों जिसमें एलेक्ट्रोनिंग मीडिया, प्रेस फोडोग्राफर और प्रेस रिपोर्टर सभी सामिल हैं उनका जो है वो जीवन भीमा करवाएगा ताकि वो एक सुरक्सा की भावना के साथ जो है वो फिल्ड में जाके काम कर सके तीसरा निड़ने आई ये लिया गया कि समाज के प्रति जो पत्रकार है वो समय समय पर अपना दाइतव किशने किसी रूप में निभाते रहे हैं जो जो है वो जल्द ही बन भिवाग के सोजने से जिला मुखहले के आसपास जो है वो पोदार उपन करेगा और पत्रकार किलब जो हमारा जिला चंबा का है वो आगे भी भविशे में समाज के प्रति अपने दायत्व का निर्वाहन करने के लिए और जिला चमबा को विकास की डगर पर ले जाने के लिए सरकार और प्रसासन का पूरा सेव करेगा और जो भी अपने इच्छा सकती के अनुसार वो जो है वो सब को साथ लेकर जो है अपने लक्षे को आसिल करेगा चमबा हलचल मीडिया नेटवर्क रिपोर्ट